हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में मैंने algebra class 6 के matchstick pattern पर बात की थी, जिसमें मैंने matchstick pattern का table बनाना बताया था। आज की वीडियो में आपको matchstick pattern का फार्मूला बनाना बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया, जब हम वन एल बनाते हैं तो टू मैचस्टिक्स की रिक्वायर्ड होती है, टू एल बनाते हैं तो फोर मैचस्टिक्स और थ्री एल बनाते हैं तो सिक्स मैचस्टिक्स की रिक्वायरमेंट होती है। इसी तरह अगर हमें कई मैचस्टिक्स पैटर्न्स बनाने हैं तो इसके लिए हमको एक फार्मूला सोचना पड़ेगा, नहीं तो कब तक हम इसी तरह टेबल बनाते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, हमें यहाँ से ये पता चलता है कि हम जितना एल बनाते हैं उसका दो गुना हमें मैचस्टिक्स की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ से एक फार्मूला क्रिएट होता है, number of matchsticks required equal to two into number of L. अगर हम यहाँ पर सुविधा के लिए एल की जगह एन लिख दें तो यहाँ से हमारा फार्मूला हो जाएगा number of matchsticks required equal to two into N, और टू इंटू एन को हम लिख सकते हैं टू एन। अब अगर हमें फिफ्टी एल बनाने हैं तो हम एन की जगह पर फिफ्टी पुट कर देंगे, तो हमें फिफ्टी एल पैटर्न्स बनाने के लिए hundred number of matchsticks required होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। धन्यवाद।